आज Dilip Kumar का निधन हुआ और आज ही के दिन कुछ ऐसी बातें हैं जो Dilip Kumar की ज़िंदगी से जुड़ी हुई तो हैं, लेकिन वहीं उनके फैंस अब भी नहीं जानते कि दरअसल Dilip Kumar फिल्मी दुनिया में आने से पहले बनना चाहते थे एक फुटबॉल प्लेयर। जी हाँ, Dilip Kumar एक बेहतरीन फुटबॉल प्लेयर बनना चाहते थे। इसके लिए उन्होंने स्टूडेंट लाइफ में काफ़ी कोशिश भी की और बेहतरीन प्लेयर भी बने। Dilip Kumar का जन्म तो पेशावर में हुआ था, लेकिन उनके पिता अपने फलों के व्यवसाय को बढ़ाने का सपना लेकर मुंबई चले आए। उन्हें स्कूल की फुटबॉल एसोसिएशन का सेक्रेटरी बना दिया गया। अब Dilip Kumar का सपना था देश की टीम में खेलना, लेकिन उनके पिता चाहते थे दिलीप फुटबॉल ना खेले बल्कि शतरंज में अपना करियर बनाए। एक मैगजीन को देते हुए इंटरव्यू में दिलीप ने बताया था कि जब तक वह जॉब करने लगे थे तब तक, यानी कि 19 साल की उम्र तक फुटबॉल खेलना ही उनका जुनून था। वहीं अंठानवे वर्षीय Dilip Kumar बीते कुछ दिनों से सांस संबंधित स्वास्थ्य समस्याओं से जूझ रहे थे, जहां पर 30 जून को हाल ही में उन्हें मुंबई के हिंदुजा अस्पताल की आईसीयू में भर्ती किया गया। Dilip Kumar के निधन से हिंदी सिनेमा की एक सदी का अंत हुआ है। वहीं सभी फैंस बेहद निराश दिख रहे हैं। Next9news से श्रेया की रिपोर्ट।